नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका स्पेशल ब्लॉग में। मैं आपका पूजा स्वागत करती हूँ आप सभी को मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं ठीक हूँ, मेरे बच्चे भी फ़िलहाल ठीक है। तो दोस्तों अभी हो रही सुबह के टाइम, सुबह के टाइम मतलब मेरे लिए सुबह का टाइम है। एक्चुअली रात को लेट सोई थी, रात को तीन चार बज गया था, तो सुबह लेट उठी हूँ और अभी बज रही है <laughs> दस बज चुकी है। तो रात को ही है ना मैंने बच्चों के लिए नाश्ता बना के रखी थी, तो वही नाश्ता ये लोग खा रहे हैं। और ये नाश्ता मैंने बनाया था चावल और दाल का, क्योंकि बच्चों को एक तो बिना मिर्ची का खाना है और दूसरा है उनको थोड़ा सा वो बोलता है ना हेल्दी फ़ूड देना है, तो मैदा वगैरह नहीं है, बस ये चावल और दाल से बनाई थी, ये ढोकला टाइप का, तो यही खा रहा है। देखिए बिना मिर्ची का कैसा लगता है, तमाशे केचप के साथ खा रहा है, टमासे किसे खा रहे हो? टमासे।
पानी आते करने चाहिए ना।
अच्छा, और मैं तो अभी मुंह वगैरह भी नहीं धोया, बस बच्चे उठे उसके बाद में ये लोग फ्रेश वगैरह हुआ। फ्रेश वगैरह होने के बाद आप सबको पता है बच्चों को जल्दी भूख लग जाती है, तो जिस दिन मुझे लगता है कि हाँ भाई मैं कल सुबह लेट उठूंगी, तो उस दिन रात को ही थोड़ा सा कुछ ना कुछ बना के रख देती हूँ। और चूहा इतना है ना, अगर उस घर में बना के रख दूँ यानी किचन में, तो पत्थर भी रख दूँगी ना तो वो भी गिरा देता है। तो इस रूम में ला के रख देती हूँ, बहुत ही मतलब वैसा टाइट वाला डब्बे में, तो बच्चे सुबह उठ के यहीं पे खा लेते हैं। उसके बाद में फिर आगे का काम जो भी प्रोसेस वगैरह होता है वो होता है। तो मैं भी सोच रही हूँ सबसे पहले मैं भी है ना चाय वगैरह पी लेती हूँ, क्योंकि और दिन तो है ना नाश्ता बनाने की टेंशन रहती है, लेकिन जब बच्चे खा रहे हैं उनका नाश्ता बन चुका है तो फिर पहले चाय पी लेती हूँ। आदत पड़ चुकी है ना अब चाय की, पहले तो आदत नहीं था लेकिन अब आदत पड़ चुकी है तो पी लेती हूँ। लेकिन दोस्तों आज कई दिन हो चुका है ना मैं दूध वगैरह बिल्कुल नहीं ला रही हूँ, दूध वगैरह मतलब ला ही नहीं रही हूँ। देखती हूँ अब कब लाना हो कब नहीं हो, वो सब कुछ फिलहाल भगवान की मर्जी होगा। रात को मैंने कुछ कुछ काम जो है करके रखे थे। देखिए इतना सा दूध है, इतने से दूध में बस मेरे लिए थोड़ा सा चाय बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस दिन कैसा भी हो कट जाए, इससे ज़्यादा और मुझे कुछ चाहिए भी नहीं। और ये जो आप बर्तन देख रहे हैं ना, ये सारे बर्तन एक्स्ट्रा बर्तन है, बर्तन एक भी नहीं था, सारा मैंने मांज लिया था, लेकिन खाना बनाने के चक्कर में इतना सारा बर्तन हो गया है। ये सारा बर्तन भी मैंने कर लिया है, रात को ही करके रख दी थी। भाई बहन पता नहीं नीचे कहाँ दब रही है, यही से ले लेती हूँ ये।
तो जी इसमें मैंने मिला दिया है पानी। पानी मिलाना ज़रूरी था, दूध वैसे भी कम था और दूध अगर कम नहीं भी हो तो भी हम तो पानी मिलाते ही है चाय में। ये तो मतलब कॉमन है। क्या हुआ भाई साहब? ये लोग है ना आजकल आपस में बहुत ज़्यादा झगड़ते हैं, लड़ते हैं। अब इनका लड़ाई ख़त्म नहीं होता। सोटू बुला रहा है एक बार इधर आना। आ रही हूँ भाई, क्या हुआ? आए आए, बड़े हैं ना वह, बड़ों को मारते हैं क्या?
देखो।
क्यों, क्या हुआ क्या हुआ सोनू? क्या हुआ क्या हुआ? सुनो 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 सुनो। छोटू ने वो क्या हुआ? उसने केचप खाया आपका? केचप खाया उसने, गंदे बच्चे ने? वो गंदा है ना, केचप खाया उसने? क्या किया बेटा, क्या किया भाई ने, क्या किया बोलो तो? अच्छा सुनो मेरे बात सुनो, इधर आओ, गंदी बातें नहीं करते, सुनो मेरी बात सुनो। क्या हुआ, क्या किया था सोनू ने? बोलो, मुझसे बोलो। खा रहा था इसका मुंह से निकाल के। सोनू ये झूठ नहीं बोलता है।
तू कितने बोला ये तो उल्लू बना के आपको बोला हो।
खा रहा था मुंह से निकाल के।
मैं तो ये दिखा रहा था उल्लू।
तो सुनो मेरे बात सुनो, बड़े हैं बेटा, बड़ों को नहीं मारा करते, वो भाई साहब है वो।
मार पाओगे?
मैं नहीं मार पाऊंगी।
नहीं। मैं तो सच्ची सच्ची डालूंगा और मैं पापा की बाजी डलाऊंगा और पापा जितना से चलाई के मोटर बाइक को और तो मुझे नहीं मार मारोगे।
अच्छा ठीक है, चलो आप अंदर बैठो, जाओ केचप के साथ खाओ, जाओ जाओ। सोनू उसे मत परेशान करो बेटा, भाई है अपना, नहीं डिस्टर्ब करते, बैठो खाओ। चटनी हटाओ नहीं गिर जाओगे, थाली हटाओ, गिर जाओगे थाली में, ठीक है? आपकी बार खाना फिनिश करके उठना, गिर जाओगे। कोई बात नहीं, अगर और चाहिए ना और मैं दे दूंगी आपको, है? लेकिन लड़ाई नहीं करते हैं ना, भाई है ना वो अपना प्यारा सा एक ही तो भाई है।
माऊंगा अपना टाइम दिया वो।
गंदी बात होती है, ऐसे बातें नहीं करते। देखो चटनी कितना अच्छा मैंने दिया है आपको।
ये तो उल्टा है आपका फोन।
उल्टा है मेरा फोन। <laughs> दोस्तों, आजकल है ना, ये लोग बहुत ज़्यादा लड़ाई करते हैं दोनों भाई आपस में, बहुत ज़्यादा। दिन में अगर चार पांच बार है ना, लड़ाई छुड़ानी पड़ती है। तो दोस्तों, मैंने जो है देख सकते हैं चीनी और चाय पत्ती डाल दी है, लेकिन अगर दूध नहीं होता है ना तो चाय का कलर नहीं आता है और टेस्ट भी ऐसा ही होता है, लेकिन अगर है नहीं तो उसमें कोई क्या कर सकता है। कहते हैं ना समय समय की बात है तो वही बात है, इस टाइम मेरा समय चल रहा है, पता नहीं कब तक चलेगा, क्योंकि समय जब चलता है ना, बहुत लंबा समय चलता है। तो दोस्तों, मैं यहाँ पे चाय छान कर लेके आ गई हूँ। चाय बन चुकी थी, आज आपको चाय का कलर दिखाती हूँ कैसा लग रहा है। देखिए चाय का कलर <laughs> ऐसा लग रहा है, कैसा लग रहा है कि मतलब क्या बताएं, लेकिन है ना कोई दिक्कत नहीं, बस पीने से मतलब है, थोड़ा सा पी लेंगे, फिर सुबह का काम का शुरुआत कर लूँगी। और मुझे है ना ये सब कुछ भी बुरा नहीं लगता कि घर में कोई चीज़ नहीं है या फिर नहीं होगा। आज चावल ख़त्म हो गई है मेरी, छः सात दिन से ज़्यादा हो गई है। फाइनली कल रात को मैंने मंगवा लिया है। मंगवा लिया मतलब कि जो दुकानदार है उनको मैंने बोला था कि आपको मैं सौ रुपये ज़्यादा चार्ज दे दूँगी, आप मेरे घर तक पहुँचा देना, क्योंकि मेरे पास ना तो साधन है ना ही जाने के लिए कोई इंसान है, और मैं जाकर बार बार मैं नहीं ला सकती। तो 25 किलो का जो कट्टा आता है ना वही मंगाई। उसमें 25 किलो पूरा तो नहीं आता, थोड़ा बहुत कम आता है, लेकिन 25 किलो का कट्टा मान लीजिए। तो फिर वही मंगवा लिया मैंने ताकि थोड़े दिन चल जाए। और फिर जब मैं खाती हूँ चावल तो बार बार मैं एक किलो दो किलो ला ला के ना थक जाती हूँ। और इस तरह से मैं आज काफ़ी साल हो गए मंगा रही हूँ, तो वही मैंने मंगा लिया। और वो कट्टा पड़ा है मेरा। आ, मैंने 200 ग्राम किशमिश मंगाई थी, वो जो आता है ना किशमिश जो खाने वाला, तो 200 ग्राम किशमिश मंगाई थी और चावल मंगाई थी ये 25 किलो वाला सोना गोल्ड का कट्टा। तो उन्होंने लिया था मेरे से एक हज़ार चार सौ पचास रुपये और दो रुपये, यानी चौदह सौ पच बावन रुपये, चौदह सौ बावन रुपये लिया था उन्होंने। अब मुझे नहीं पता कि कितना क्या है कितना क्या नहीं है। अगर आप लोगों को पता है ना तो ज़रूर बताइएगा कि 25 किलो का कट्टा जो है वो कितने का आता है। तो नेक्स्ट टाइम मैं किसी दूसरे दुकान से ऑर्डर करूँगी ताकि सौ दो सौ रुपये बच जाए और उस पैसे से जो है कुछ और हो जाए। देखिए ये जो कट्टा है ना चावल का, यही वाला चावल मैं मंगवाती हूँ, यही खाती हूँ मैं रेगुलरली जो यूज़ करती हूँ। ये है सोना गोल्ड का, सोना गोल्ड के नाम से जाना जाता है। लेकिन शुक्रिया अदा करना पड़ेगा चूहों का। और दिन तो है ना चूहा हर चीज़ को काट खाता है, हर चीज़ को काट खाता है, लेकिन कल रात को है ना चावल के कट्टा बाहर था, सारा रात है ना ऐसा लग रहा था कहीं काट ना खाए, कहीं काट ना खाए, लेकिन चूहों ने नहीं काटा था। वो फाइनली अभी तक सेफ है।
बस एक बार चाय को एंजॉय कर लूँ, उसके बाद में घर का काम स्टार्ट करूँगी। नहीं तो इतना ज़्यादा विश्वास अगर चूहे पर रखूँगी ना <laughs> तो वो कभी ना कभी काट के खा जाएगा। और इधर सोनू का खाना तो हो गया कंप्लीट, लेकिन ये छोटू बहुत उदम मचा रखा है ये। <laughs> जल्दी फिनिश करो खाना। जल्दी करो। गंदी बात होती है ना। ककरी पूरे शरीर का हड्डी निकल गई है, हड्डी हड्डी दिख रही है। दूध और छुट हाँ दिख रही है हड्डी हड्डी कहाँ दिख रही है, हड्डी हड्डी दिख रही है, कहाँ दिख रही है? कहाँ दिख रही है मिला हड्डी? दिख रही है, सारे हड्डी दिख रही है। ता। जब से इनका दूध बंद कर दिया ना, तब से ऐसा लगता है कि ना ये लोग उड़ते हुए नज़र आ रहा है। बहुत बुरी हालत है। बहुत बुरी मतलब बहुत बुरी कंडीशन है। बस आप लोग मेरे साथ हो, मेरी हिम्मत हो, इस वजह से मैं चल रही हूँ, नहीं तो बहुत बुरी कंडीशन है। क्योंकि अभी आप लोगों ने देखा है इतना सा दूध से चाय बना लिया ना, आधी किलो दूध लाई थी, आज सात दिन से ज़्यादा हो गया, उसी में से दो दो बूंद, दो दो बूंद ले लेके ले लेके चाय बना रही हूँ, कभी क्या कभी क्या। अगर ज़्यादा बोलूँगी ना तो सुबह सुबह रोना आ जाएगा तो इसीलिए <laughs> बने रहे ब्लॉग में, <laughs> मैं चाय पी लेती हूँ।
तो दोस्तों चाय वगैरह मैंने पी लिया था, लेकिन यहाँ पे बच्चे हैं ना, वो रील्स वगैरह होता है ना इंस्टाग्राम पर, वो देख रहे थे। तो यहाँ पे सोनू बोल रहा था मुझे थोड़ा और नाश्ता चाहिए। तो अभी आपको जो मैंने नाश्ता दिखाया ना वो मैं खाऊँगी, क्योंकि उसमें सब्ज़ी ऐड की है और सब्ज़ी के अंदर है ना मिर्ची वगैरह ऐड किया है इस वजह से। तो फाइनली सोनू को आधी पीस दे दिया और वापस से उसे ढक दिया। तो यहाँ पे छोटू और सोनू दोनों भाई मिलकर बार बार स्क्रॉल कर रहा था और देख सकते हैं यहाँ पे रील्स वगैरह देख रहा है। तो मोबाइल वो लोग चलाएंगे अभी थोड़ी देर, आधी एक घंटा, जब तक मतलब वो लोग बैठे हैं, मैं कुछ और काम करूँगी। तो जी सोनू तो खा लेगा, अपने हाथों से ही खाता है वो कभी कभी, और कभी कभी मैं खिला देती हूँ, तो वो तो अपने हाथों से खा लेगा। लेकिन छोटू यहाँ पे कर रहा था मस्ती, उसका खाना रह गया था जो वो हाथों में ले रखा था, आधी एक घंटे से ज़्यादा हो चुका है। फाइनली मैंने उसे बहुत ज़बरदस्ती खिला दिया और उसके बाद में ये कर रहा है मेरे साथ मस्ती, और मुझे अभी उठना है, जाना है सारे काम करने के लिए। तो ये बोल रहा है आज नहीं जाना, बैठे रहो मेरे साथ और यहाँ पे खेलो करो एक साथ, तो वैसे तो संभव नहीं है। फिर मैं आ गई थी यहाँ पे रसोई में ले जाने के लिए, थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ खाना तो बनाना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो। तो दोस्तों समझ नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं। तो मेरे पास यहाँ पे पुराने वाले जेम्स है और नए एक डब्बे उस दिन ला कर रखी थी वो है। तो पुराने वाले जो डब्बा है ना उसमें थोड़ा सा है और ये नया वाला जेम्स का डब्बा है।
और ये हो रही है दोपहर
दोपहर के टाइम जहाँ पर मैं दोपहर में बच्चों के लिए बना रही हूँ कुछ जो भी है चाय पानी या नाश्ता पानी जो भी कह सकते हैं, क्योंकि आज मैंने रोटी नहीं बनाई है। बच्चों ने मॉर्निंग में वो ब्रेकफास्ट किया था चावल डाल के इडली की तरह, और उसके बाद में यहाँ पे उनके लिए बन रहा है कुछ खाना। तो किचन में अभी तक मैं नहीं आई हूँ सुबह के बाद में, अभी तक जो है मैं बाथरूम वगैरह में काम वगैरह कर रही थी और भी थोड़ा सा काम था वो, तो इस वजह से है ना खाना नहीं बनाई थी आज। तो यहाँ पे मैं सेक रही हूँ ब्रेड, ब्रेड मैं अभी अभी लेके आई थी, बिल्कुल फ्रेश ब्रेड है।
तो देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा घी लगा रही हूँ, दो पीसों में घी लगा दिया मैंने, बाकी का पीस जो है ऐसे सिंपल ही था। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अलट पलट का जो है दो पीस ब्रेड को है ना घी से फ्राई कर लिया और दो पीस ब्रेड को ऐसे निकाल लिया। तो इनमें क्या अलग अलग फ्लेवर देने की कोशिश करूँगी ताकि ये ना बच्चे खा ले। अगर एक ही तरह के सारे ब्रेड बना के दे दूँगी ना तो फिर वो लोग नहीं खाएँगे। तो दोस्तों इसमें लगा रही हूँ जेम्स, जो कि दो ब्रेड के पीसों में लगाऊँगी, यानी एक एक दोनों भाइयों का। और दो ब्रेड जो है वो घी में सेक रही हूँ तो उसका टेस्ट है ना नमकीन और अच्छा आएगा, यानी कि अलग फ्लेवर का हो जाएगा। और इसके साथ ही कुछ और ट्राई करूँगी। तो दो ब्रेड है ना मैंने मेरे लिए सेक लिया है। मैं सोच रही थी कि ना अभी उनको क्या दूँ ताकि उनका पेट भरे, दो ब्रेड का पीस खाने से कोई पेट तो नहीं भर जाएगा। तो मैंने यहाँ पे निकाल लिया है नमक, थोड़ा सा नमक प्याली में ऐड किया। तो अभी बनाने वाले हूँ एक अंडे का ऑमलेट, ताकि उन्हें थोड़ा सा जो है इस खाने के साथ में हेल्दी हो जाए। हल्दी मेरे पास था नहीं, ख़त्म हो चुका है, इस वजह से हल्दी मैंने ऐड नहीं किया, बस नमक से ही मतलब मिला रही हूँ। और दोस्तों फ़िलहाल मेरे पास है ना अंडे भी ख़त्म हो चुके हैं पूरी तरह से, ये एक ही अंडा है ना लास्ट बचा हुआ था। अभी जैसे महीने ख़त्म हो गई है ना, तो इस महीने में मेरा हर चीज़ ख़त्म हो रखा है, तेल वगैरह जो भी है सब कुछ ख़त्म होकर हो रखा है, हल्दी पाउडर, धनिया मतलब जो भी आता है मसाला वगैरह, चावल वगैरह, ए टू जेड सामान ख़त्म है, लाना पड़ेगा उसके बाद ही जो है दोबारा से मुझे ये सब स्टोर करना पड़ेगा। देखिए बिना हल्दी के है ना अंडे दिखने में कैसे लग रहा है, बिल्कुल ही वाइट कलर सा लग रहा है, ऐसा लग रहा है ना बिल्कुल पनीर सा है, लेकिन ये पनीर नहीं है, ये अंडे के ऑमलेट है। और हल्दी तो है ना शाम को लेके आऊँगी जब मैं जाऊँगी सोनू को ट्यूशन छोड़ने के लिए ना, तो आते टाइम ले आऊँगी। तो देख सकते हैं दोस्तों इस तरह के जो है आज मेरा आमलेट वाइट कलर का बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों इधर आमलेट रेडी हो चुका है, इधर छोटू मेरे पास ही खड़ा है कि है ना थाली दे दो, खाना दे दो, उसके बाद ही जाऊँगा।
ये
तो देख सकते हैं इतना सा ही जो है बच्चों के खाने में दिया है, दो पीस ब्रेड और आधी अंडे, और इतने से खाने से है ना कुछ नहीं होता है। और ब्रेड खाने से पेट नहीं भरता, खास करके मेरा तो नहीं भरता, लेकिन बच्चे इसी खाने को खाने के बाद में है ना दो ढाई घंटे तक आराम से रह जाता है। उसके बाद में उन्हें रोटी सूजी या कुछ भी देना होता है वो दे सकते हैं। तो जी अब आती है मेरी बारी, तो मैं सोच रही हूँ कि ना ब्रेड को मैं भी ना बना लेती हूँ सैंडविच। तो मुझे ना एक्चुअली याद आया कल रात को मैंने थोड़ा सा है ना वेजिटेबल्स को कट करके रखी थी, यानी कि बच गया था मैं रेसिपी बनाने के बाद में, तो उसी सब्जी को है ना थोड़ा सा इसमें ऐड कर दूंगी, तो मेरा है ना वेजिटेबल्स वाली सैंडविच बन जाएगा। तो देखिए इधर अच्छे से जो है ब्रेड मेरा तैयार हो चुका है और दस गैस को मैंने धीमे कर दिया है। तो मैं सोच रही हूँ कि जब तक हल्का सा ब्रेड और फ्राई होगा तब तक मैं भगोने में जो है दूध निकालिए ताकि दूध थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और मैंने आधी किलो दूध गर्म किया था, तो मैंने ब्रेड में रख दिया है थोड़ा सा सब्जी है जो कि मैंने आपको बताया, वो मैं सब कुछ मिक्स किया हुआ था उसमें। और इसे ना धीमे गैस पर अलट पलट दिया है तो वो आराम से क्रिस्पी भी हो रही है, साथ में उसमें सब्जी ऐड की हुई है तो हेल्दी भी है। तो दोस्तों इधर दूध को है ना पानी में रख दिया ताकि जल्दी से ठंड हो जाए। उधर बच्चे ब्रेड वगैरह खा रहे हैं ना, तो दूध इधर ठंडा हो चुका है, तो दूध को हाथों हाथ दे दूंगी, तो बच्चे खा पी के सोनू निकल जाएगा ट्यूशन। तो जी मैं यहाँ पे लेके गई सोनू के लिए एक गिलास दूध, देखा आपने कितना बड़ा दूध ग्लास है, तो उससे एक गिलास दूध पिएगा ना।
तो उसका टमी बहुत ही ज़्यादा फुल हो जाएगा, बच्चे इतना ही पीते हैं। तो दोस्तों फिर से आ गए थे छोटू के लिए लेने के लिए, लेकिन जितना मैंने दूध ठंडा किया था ना तो दूध है ना कम पड़ गया, तो फाइनली गर्म दूध में से मैंने इसमें थोड़ा सा ऐड किया और उसके बाद में दोबारा से ठंडा करके मैंने छोटू को भी दे दिया था दूध। तो दोस्तों इधर मेरा बर्तन है ना सूख चुका था, जो कि मैंने है ना माच का तैयार कर लिया था बीच में ही। तो देखिए सारे बर्तन जो है अच्छे से सूख चुका है और आज मैंने गेट को बंद कर रखा है क्योंकि बहुत ज़्यादा मक्खियाँ आती है पूरे किचन में। और बीच में छोटू और सोनू है ना प्लेटें देके गई है क्योंकि उनका खाना कंप्लीट हो चुकी है। मैं यहाँ पे थर्मस में यानी पानी के बोतल में थोड़ा सा पानी भर रही हूँ क्योंकि सोनू ट्यूशन जा रहे हैं तो दूसरे के घर पानी माँगता है ना, एक दिन मांग लिया था तो उसकी मैडम ने बोला घर से बोतल लाना, तो फिर उस दिन के बाद में मैं सोचती हूँ जब अपने पास बोतल रखी हुई है तो फिर दूसरे का क्यों बातें सुने और क्या मतलब है। उनके पास पचास बच्चे आते हैं, अगर पचास बच्चे पचास ग्लास मांगेंगे तो उनका भी बर्तन बहुत ज़्यादा हो जाता है और छोटे बच्चे अगर पचास में से दस भी मांग लेना तो भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए खुद को भी थोड़ा है ना इस बात को समझ के दे देना चाहिए। तो फिर मैं उस दिन के बाद में खुद ही खुद से पानी ऐड करके उसको दे देती हूँ, तो वो लेके जाता है रोज़ ही, बस कभी-कभी नहीं लेके जाता है, जिस दिन बहुत ज़्यादा पानी वगैरह घर में पी लेता है उस दिन नहीं लेके जाता है। और आज इसने है ना लंच में ब्रेड खाया है, तो फिर ब्रेड में पानी का प्यास लग सकता है, इसलिए मैंने है ना पानी बोतल में भर दिया। तो फाइनली मेरा बटर जो है जचाना कंप्लीट हो चुका है और बर्तनों को जचाने के बाद में यहाँ पर मैंने गेट को कर दिया है बंद, टोकरी को बाहर रख के। तो यहाँ पे हो गया हमारी शाम की पूरी तैयारी, यानी कि सोनू को ट्यूशन जाने की तैयारी हो चुका है। अभी शाम की चार बज चुकी है।
तो जी सोनू है ना ट्यूशन जा चुका है। यहाँ पे चावल का जो कट्टा था वो मैं सोच रही थी डालूँ, नहीं तो चूहा खा जाएगा, तो फाइनली उसी को डालने की कोशिश कर रही हूँ। और सारे दिन निकल गया है, इसी तरह काम करते करते निकल जाता है, पता नहीं लगता सुबह से शाम कब हो जाता है। छोटू वहाँ पे ऊपर बैठ के देख रहा है अपना कार्टून कुटून जो भी है। और इधर एक जो डब्बा डब्बा ले रखी हूँ ना, इसी में बस भरूंगी और बाकी का जो है चावल इसी तरह के रखना पड़ेगा और ये चावल काफ़ी दिन तक चल जाएगा। तो दोस्तों देखिए फाइनली ये ना ग्लास से डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास इसका जो डालने का एक आता है ना, क्या बोलते हैं, कुप्पी, वो मेरे पास था नहीं, तो ग्लास से इस तरह से मुझे डालकर इसे फुल करना पड़ेगा।
तो जी चावल वगैरह रखना कंप्लीट हो चुका था। उधर सोनू ट्यूशन से आ चुका है, रख रहा है अपना कॉपी किताब वगैरह, और मैं यहाँ पे लेके आई हूँ उसके लिए पानी, ताकि वो पानी पी ले क्योंकि गर्मी बहुत भयंकर बढ़ चुका है। और उसको जितना भी बोतल में पानी दिया था ना वो बच्चा है उतना उसने पी लिया है। फिर मैंने कहा है पानी के बोतल को आप किचन में रख देना, तो फाइनली वो लेके गए। और यहाँ पे मैंने बोला थोड़ा सा रेस्ट कर लो, अभी भी ट्यूशन से आए हो, तब तक मैं जो है अपना तैयारी कर लेती हूँ, यानी कि बाज़ार वगैरह जाने की, थोड़ा सा सब्जियाँ लाने की, क्योंकि मेरे पास सब्जियाँ बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों बाबू वहाँ पे बैठ के देख रहा था मोबाइल, दोनों भाई बैठ कर देख रहा है। मैंने बोला कि मेरा काम ख़त्म हो जाएगा, कपड़े वगैरह चेंज करूँगी उसके बाद में जाऊँगी। तो यहाँ पर मैं लेके आई हूँ ये वाला पैंट, ये थोड़ा सा गाढ़ा है, गाढ़ा का मतलब मोटा है, बाहर जा रही हूँ ना मार्केट में अच्छा नहीं लगता, आप लोग समझ सकते हैं। और घर के लिए तो कैसे भी कपड़ा पहन ले इंसान चल जाता है। और ये है टी शर्ट, इसे पहन लूँगी, ये मेरा नया थोड़ा सा है इस वजह से। फाइनली कपड़ा चेंज करने के बाद में मैं यहाँ पर जो है फेस को वॉश करने के लिए आ गई हूँ, क्योंकि पूरे दिन हो चुका है। नहाने के बाद अलग रहती है, लेकिन शाम को एक बार फेस करना ज़रूरी, जिस दिन मौका मिल जाता है उस दिन तो करती हूँ। मैं हर रोज़ की बात नहीं कर रही हूँ और हर रोज़ मैं क्लीन करती भी नहीं हूँ। अगर मैं अपने चेहरे का इतना ज़्यादा ध्यान रखती ना तो शायद इतना ज़्यादा पिंपल्स और दाग धब्बे नहीं होते। लेकिन मैं कभी केयर करती नहीं हूँ और मेरा कोई इच्छा भी नहीं है, केयर हो चाहे नहीं हो, क्या फ़र्क पड़ता है, बस बच्चे पल जाए वो बहुत है। तो दोस्तों मैंने अपना जो फेस है उसे वॉश कर लिया साबुन से साबुन से ही करती हूँ। और यहाँ पे दो तीन ट्यूब है ना बच्चे ला रखे हैं, अब इनमें से कौन सा था उसे थोड़ा देखा। उसके बाद में मुझे मिला फाइनली दो ट्यूब को ढूँढने के बाद में। अब किसी का ये कमेंट ना आ जाए कि ये ना पैसे से ख़रीद के है ना ट्यूब लगाती है, मैं पैसे से ख़रीद के ट्यूब नहीं लगा रही हूँ, ये गवर्नमेंट की तरफ़ दी गई है। यानी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मैंने आपके चेहरे को दिखाई थी कि इतना ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम है, रूखी रूखी सा वो है तो अच्छा है, तो उन्होंने मुझे है ना ये दिया था ट्यूब लगाने के लिए। तो फाइनली आजकल है ना इसी ट्यूब को यूज़ करती हूँ, लेकिन ट्यूब भी है ना मैं रोज़ाना नहीं लगा पाती हूँ क्योंकि मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता कि फेस को वॉश करके क्रीम वगैरह लगाऊँ। आप लोग देखते होंगे हमेशा मैं इस तरह पागले की तरह घूमती रहती हूँ, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई क्या कहता है कोई क्या सोचता है, बस बच्चे पालने से मतलब है मेरे को तो। तो दोस्तों उसके बाद में मैंने थोड़ा सा वासलिन लगा लिया है, जो कि सिंपल ही है, हर कोई लगाती है, लेकिन जिन लोग ना लिप ग्लॉस लगाते हैं मैं वासलिन लगाती हूँ क्योंकि डब्बा थोड़ा बड़ा है, दस रुपये में आ जाता है। तो उस डब्बे को ना उसको एज अगर बता दूँ आपको दो तीन साल हो चुका है, बस उसे होठों होठों पे यूज़ करती हूँ और कहीं यूज़ नहीं करती हूँ। उसके बाद में मैंने टीकी लगा लिया था जो कि बिंदिया एक औरत लगाती है, मेरा भी शौक़ है मैं भी लगाती हूँ, इसमें मुझे किसी का परमिशन या कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी को बताने की ज़रूरत है। और उसके बाद मैं यहाँ पे बारी हूँ बाल, और आज इन्हें मैंने ऑयल वगैरह नहीं की है, लेकिन रात को करूँगी, बिना ऑयल किए ना सर में दर्द होने लग जाता है गर्मियों के सीज़न में। तो देख सकते हैं फाइनली मेरा जो है मेकअप हो चुका है, इतने मेकअप करती हूँ। उसके बाद में बारी आती है बाहर जाने की, यानी कि मार्केट जाने की। देखती हूँ आज क्या क्या सब्जी जो है मोस्ट मोस्ट लानी पड़ती है, यानी कि थोड़ा आलू ख़त्म हो चुका है जो कि सबसे ज़्यादा मेन है। तो छोटू वहाँ पे ले लिया थैला। तो दोस्तों हम लोग बाजार करके आ गए, देख सकते हैं सोनू ला रहा है सारे सामानों को अंदर। और उसके बाद में है ना आज सोनू और छोटू बहुत दिनों से बोल रहा था आम खाना है आम खाना है। आज कम से कम महीने भर पहले से जब से मार्केट में आया ना आम, तब से बच्चों ने जिद लगा रखी थी। तो मैं है ना आधी किलो आम लेके आई हूँ। तो यहाँ पे सोनू को बोला है बेटा मैं बैठी हूँ थक गई हूँ, आप जाओ थोड़ा आम को धो के प्लेट में लेके आओ चक्कू के साथ में। तो वो आम धो रहा है और छोटू इंतज़ार कर रहा है और बार बार बोल रहा है भाई साहब जल्दी आओ, हमें आम खानी है जल्दी आओ। तो छोटू तो बोलेगा लेकिन सोनू है ना थोड़ा बहुत काम मेरा करा देता है, यानी हाथ बटा देता है। क्या कर सकती हूँ, कुछ नहीं कर सकती। तो आदत भी डाल लेनी चाहिए, नहीं तो इंसान जब बीमार पड़ जाए क्या करे बच्चे अकेले बैठ के। कम से कम अगर थोड़ा बहुत धोने का या खुद से लेकर खाने का आदत रहेगा ना तो खुद से तो इतना कर ही पाएगा कि हाँ चलो अपन खा लेते हैं, इतना तो आदत रहना चाहिए इंसान में, किसी पर डिपेंड इतना भी नहीं होनी चाहिए। तो जी यहाँ पर आम धोकर बिल्कुल हाजिर हो चुका है। देखिए छोटू बैठा है बिल्कुल के जल्दी से काटो और जल्दी से उनको मिल जाए खाने के लिए, सब्र नहीं हो रहा है। और ये जो एक आम है ना, एक आम में आधी किलो है, तो मैं ये कह रही हूँ चक्कू लेकर आओ, बिना चक्कू कैसे काटे। तो बाबू फिर से मुझे यहाँ पे चक्कू ला के दिए।
तो दोस्तों आने के बाद में मैंने कपड़ा वगैरह चेंज कर लिया था और फिर से पहन लिया वही कपड़ा।
जो कि रूम पे पहनती हूँ और ये कपड़े को ऐसे रख दिया, उसे बाद में रख दूँगी बाथरूम में, क्योंकि बच्चे अभी यहाँ पर बैठ के खा रहे हैं। अगर छोड़ के जाऊँगी ना तो हो सकता है चूहे वगैरह आ जाए और ये डर जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा चूहे मेरे रूम में होगा सुबह भी, भी है। कोई बात नहीं, बस ये समय कट जाए और टाइम पास हो जाए और कुछ नहीं चाहिए। मैंने यहाँ पे एक आम को काट दिया है, देख सकते हैं एक ही थाली में दोनों भाइयों को दे दिया है और दोनों भाई खा रहा है। कैसा लग रहा है बेटा? यामी। <laughs> खट्टा है कि मीठा? सुनो, खट्टा है कि मीठा बेटा? खट्टा है। <laughs> कानू मीठा है क्या? मीठा। <laughs> छोटू को तो खाने से मतलब है कोई भी चीज, चाहे खट्टा हो चाहे मीठा हो। मेरा फोन उल्टा है। <laughs> कोई बात नहीं बेटा, उल्टा फोन कोई बात नहीं, सही हो जाएगा। केला दूं? आप भी खाओगे? कानू खाओगे? नहीं खाएगा। एक खा लो, थोड़ा सा खा लो। खाओगे? नहीं खाओगे? <laughs> आप खाओगे? <laughs> ठीक है। लो कानू ले लो, आप भी ले लो, एक ले लो। नहीं चलो कोई बात नहीं, मत लो, आप खा लो। हैं ठीक। तो दोस्तों ये लेके आए थे थोड़ा बहुत सामान जो भी है, एक किलो केला और एक आम था जो कि आधी किलो था, और ये एक कुली पत्ता गोभी, और ये है एक किलो पत्ता गोभी जो कि बीस रुपए किलो पड़ा है, और ये है दस रुपए का सहजने के फली जो आप लोग जानते हैं। कड़ी पत्ता, इसे सूखा कर स्टोर करूँगी क्योंकि मेरा हर रोज़ काम आता है। और इसमें दो किलो आलू है, आलू मेरा ख़त्म हो गया था। और बच्चों के लिए यहाँ पर लाई हूँ पावर भिंडी और पाव भर ये क्या बोलते हैं इसको, टिंडा। पावर भिंडी और पावर टिंडा लेकर आई हूँ बच्चों के लिए, तो दोनों आधी किलो लाई हूँ। और ये पड़ा है हमें बीस रुपए का आधी किलो, और दस रुपए का वो पालक की एक गट्टी लेके आई हूँ। एक गट्टी दोनों बच्चों के आराम से चल जाएगा। तो दोस्तों यही था बाजार का जो भी सामान, और इससे ज़्यादा कुछ लाई नहीं। लाना था मुझे सोनू के लिए दो टी शर्ट, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल पैसे नहीं है। और देखती हूँ अगर इस महीने ख़त्म होने के बाद में उसका कपड़े का जुगाड़ हो जाता है तो दो टी शर्ट लेके आऊँगी, क्योंकि बाबू के पास एक भी टी शर्ट नहीं है। पिछले बार जो है निकर लेके आई थी कर, एक तो छोटू के लिए उसके कहीं आने जाने के लिए नहीं था, और एक सोनू के लिए लेके आई थी, उसका ट्यूशन जाने के लिए ले नहीं था। और आप सबको पता है मुझे भी इन्हें एक टी शर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, लेकिन इस टाइम हो नहीं सकता। पहले बच्चे का टी शर्ट लाना ज़रूरी है क्योंकि वो ट्यूशन जाता है। और मेन बात यह है उसका टी शर्ट का है ना, वो ऊपर वाला जो हिस्सा है कंधे पे चूहा खा गया है, जो फटा हुआ कपड़ा पहन के जाता है ना ट्यूशन, बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगता।
तो देखती हूँ उसके ट्यूशन के लिए तो कपड़ा लाना ही पड़ेगा। तो दोस्तों, अभी हो रही है शाम की टाइम, शाम मतलब साढ़े आठ बज चुका है। तो आज की वीडियो को इसी के साथ एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी होगी ना तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।